नमस्कार, मेरा नाम है दीपक निगम और आप देख रहे हैं Balaji Homes Enterprises. आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं 112 मीटर में बना हुआ three B H K builder floor, जो कि गाजियाबाद विकास प्राधिकरण से अप्रूव्ड है। आप ये जो लोकेशन देख रहे हैं, ये गाजियाबाद के गोविंदपुरम क्षेत्र की लोकेशन है और यहाँ पर एक सोसाइटी है स्वर्णजयंतीपुरम। इसी सोसाइटी में आपको ये builder floor मिलेगा। यहाँ की लोकेशन बहुत ही शानदार है। इस पूरी सोसाइटी का वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ, उसका लिंक आपको हमारे आई बटन में मिल जाएगा। ये आसपास की पूरी लोकेशन है। यहाँ आपको सभी सुविधाएँ मिलेंगी, क्योंकि ये गाजियाबाद विकास प्राधिकरण से अप्रूव्ड builder floor हैं, तो आपको यहाँ पार्क, सीवर, पानी की सप्लाई, बिजली, मंदिर, सभी सुविधाएँ आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। ये आपकी बिल्डिंग का फ्रंट एलिवेशन रहेगा। इसमें फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर सेल हो चुके हैं। इसमें आपको सिर्फ Ground Floor की इन्वेंट्री मिलेगी। बहुत ही शानदार लोकेशन है। इसका सैंपल फ्लैट मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ से आपका ये एंट्रेंस रहेगा और ये थ्री बी एच के बना हुआ है। 112 मीटर इसका साइज होता है, जो कि 134 गज के आसपास होता है। इस प्रॉपर्टी पर आपको H D F C bank से 100% बैंक लोन मिल जाएगा। ये इसका लिविंग और डाइनिंग एरिया है। ये देखिए सामने इस पर एल ई डी का पैनल बनवाया गया है। ये आपका सेमी मॉडुलर इसमें किचन आपको मिलेगा। इसमें कुछ काम है जो हमारे क्लाइंट के द्वारा अपनी मर्ज़ी से करवाया गया है, बाकी बिल्कुल सेम आपको बना हुआ ये builder floor मिलेगा। ये देखिए मेन डोर है ऑटोमेटिक लॉक के साथ, और ये आपका सेमी मॉडुलर किचन रहेगा। इसमें कुछ काम है जैसे कि टाइल्स का कलर है, कुछ लकड़ी का एक्स्ट्रा काम है जो हमारे क्लाइंट के द्वारा एक्स्ट्रा करवाया गया है। बाकी बिल्कुल सेम इसी तरह से आपको ये प्रॉपर्टी बनी हुई मिलेगी। इससे जुड़ी समस्त जानकारी आपको हमारी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये इसका बाहरी कमरा रहेगा। इसमें देखिए अलमारी बनी हुई है, ऊपर छत पे आपको फोर सीलिंग मिलेगी। इसका जो फर्श है इस पे नीचे टाइल्स लगे हुए हैं। बहुत ही शानदार ये प्रॉपर्टी है। गाजियाबाद विकास प्राधिकरण से अप्रूव्ड ये पूरी सोसाइटी है। यहाँ आपको सभी सुविधाएं मिलेंगी। ये देखिए एलईडी का पैनल बना हुआ है, ये एक्स्ट्रा काम में आया है। और ये देखिए इसका डोर लगा हुआ है। इसका जो ग्रिल है, ग्रिल आपको टफ एंड ग्लास में पूरा बना हुआ मिलेगा। फ्रंट एलिवेशन इसका बहुत ही शानदार है। हमारे काफ़ी सारे दर्शक हमसे कहते थे, सर अगर कोई अच्छे builder floor आए तो आप हमें बताइए।
हमारे काफ़ी सारे दर्शक ऐसे भी हैं जो लगातार हमें फ़ोन कॉल और कमेंट के ज़रिए पूछ रहे हैं, सर अगर कोई मेट्रो की कनेक्टिविटी में चीज़ आए तो आप हमें बताइए। तो बहुत ही जल्द कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो आपको मेट्रो की कनेक्टिविटी में मिलने वाले हैं, उनका वीडियो मैं जल्द ही पोस्ट करूंगा। यदि आपने अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि समय पर आपको नोटिफिकेशन मिल सके। ये इसका पूरा लिविंग और डाइनिंग एरिया रहेगा। इसमें देखिए छत पे फोर सीलिंग करवाई गई है और ये सामने की ओर आपको दो बेडरूम मिल जाएंगे। ये आपका कॉमन टॉयलेट रहेगा। इसमें देखिए वेस्टर्न सीट लगी हुई है, वेंटिलेशन के लिए विंडो लगा हुआ है, वॉश बेसन आपको अंदर ही लगा हुआ मिलेगा बाथरूम में। ऊपर तक टाइल्स लगे हुए हैं। बहुत ही अच्छी और बहुत ही शानदार प्रॉपर्टी है। यहाँ से गोविंदपुरम जो बस अड्डा है वहाँ की मात्र पैदल की दूरी है और बहुत ही शानदार ये सोसाइटी है। इस सोसाइटी का पूरा वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ। ये आपका बेडरूम रहेगा, इसमें आपको अटैच बाथरूम मिलेगा, छत पे फोर सीलिंग मिलेगी। पीछे की ओर आपका वेंटिलेशन का स्पेस रहता है, वो भी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा अभी। ये इसमें आपको अटैच बाथरूम मिलेगा सामने की ओर। ये देखिए इसका दरवाज़ा लगा हुआ है, ये अटैच बाथरूम आपको इसमें मिलेगा। इसमें देखिए सिंक अंदर ही लगा हुआ है और ऊपर दीवार तक इसकी टाइल्स लगी हुई हैं, वेस्टर्न सीट इसमें लगी हुई है। इससे जुड़ी समस्त जानकारी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप हमारा डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर चेक करिए। ये पीछे की ओर आपका पूरा वेंटिलेशन का स्पेस रहेगा। ये जाल लगा हुआ है यहाँ पीछे। इसमें आपको एक पूजा रूम भी मिलेगा, वो भी मैं आपको अभी दिखाऊंगा। ये वेंटिलेशन के लिए इसमें विंडो लगे हुए हैं, अलमारी आपको बनी हुई मिलेगी। मैं आपको फिर एक बार बताना चाहता हूँ, इसमें कुछ काम है जो एक्स्ट्रा करवाया गया है, बाकी बिल्कुल सेम लेआउट पर बने हुए आपको बिल्डर फ्लोर मिलेंगे। यहाँ आपको 90 मीटर, 112 मीटर, 150 मीटर और 200 मीटर के बने हुए बिल्डर फ्लोर मिलेंगे। ये आपका पूरा लिविंग और डाइनिंग एरिया रहेगा। ये आपका तीसरा बेडरूम है। इसमें देखिए ऊपर छत पे फोर सीलिंग आपको मिलेगी, वेंटिलेशन के लिए विंडो लगा हुआ है और ये, ये आपका सामने की ओर पूजा रूम रहेगा। ये देखिए आपका पूरा पूजा रूम है। इसमें वेंटिलेशन के लिए एक छोटा सा विंडो लगा हुआ है। पावर पॉइंट इसमें आपको मिलेगा, बिजली का लगा हुआ है। ये देखिए सामने की ओर पावर पॉइंट लगा हुआ है, छोटा सा विंडो आपको इसमें मिलेगा। अलमारी आपको इसमें भी बनी हुई मिलेगी। हमारे काफ़ी सारे दर्शक हैं जो हमसे लगातार फ़ोन कॉल और कमेंट के ज़रिए पूछ रहे थे, सर अगर कोई G D A approved builder floor आए तो आप हमें बताइए। तो ये बहुत ही शानदार बिल्डर फ्लोर बने हुए हैं। इसमें सिर्फ आपको ग्राउंड फ्लोर की इन्वेंट्री मिलेगी। यदि आप चाहते हैं फर्स्ट फ्लोर की इन्वेंट्री, सेकंड फ्लोर की इन्वेंट्री, तो आपको वो भी मिल जाएगी इस सोसाइटी में। सोसाइटी बहुत ही शानदार है।
ये सामने की ओर आपका किचन रहेगा। ये देखिए आप पूरा एक बार फिर से देख लीजिए। ये आपका मेन एंट्रेंस है, यहाँ से जीना बना हुआ है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कुछ और नया लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।